Hello friends and welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप सब, स्वागत करता हूं आप सबका आज के एक और नए वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं श्रीलंका अंडर 19 वर्सेस बांग्लादेश अंडर 19 के बीच में होने वाले पांचवें ओडीआई मुकाबले के बारे में। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे टेलीग्राम से रेगुलर जुड़े हैं तो आप सबने पता होगा कि यहाँ पे मैंने पहला और जो दूसरा ओडीआई मुकाबला था उसके बारे में आपने जैकपॉट विन आपको मैंने करवाया था, ठीक है। तीसरा जो ओडीआई मुकाबला हुआ था उसमें मैंने यहाँ पे एवरेज आपको विन करवाया था। अब जो चौथा मुकाबला जो यहाँ पे हुआ था दो दिन पहले, वो हमने यहाँ पे जैकपॉट विन किया था, जिसमें grand league and small league regular हमने विन की थी, ठीक है। तो ये पांचवा मुकाबला भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा आप सबके लिए विनिंग के लिए। तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपके राइट साइड में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, सो प्लीज़ चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आपसे मेरा मोस्टली रिक्वेस्ट रहेगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अच्छा सा कॉमेंट कर देना। मैं रेगुलर वीडियोज़ में आपके लिए गिव अवे भी लेके आता हूँ, तो अगर आप भी फ्री गिव अवे विन करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपके राइट साइड में दिख जाएगा आपको सब्सक्राइब रेड कलर में लिखा हुआ। तो चलिए हम वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, तो चलिए शुरू कर देते हैं आज के इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें यहाँ पे विनिंग परसेंट का, तो सबसे ज़्यादा चांसेस इस मैच के विन करने के हैं श्रीलंका अंडर 19 के। वो क्यों है? क्योंकि श्रीलंका ने चारों के चारों ओडीआई जो मुकाबले हैं वो विन कर लिए हैं और यहाँ पे आशा है कि जो श्रीलंका जो इस सीरीज़ का फिनिश करेगी वो पाँच जीरो की बढ़त से करेगी, ठीक है। सो देखते हैं अब इस मैच में क्या होता है। सो फ्रेंड्स, अगर इस बात करें मुकाबले की तो देखिए श्रीलंका अंडर नाइनटीन वर्सेज बांग्लादेश अंडर 19 के बीच में ये मुकाबला खेला जाएगा। पांचवा यूथ ओडीआई का जो है मुकाबला होने वाला है। बात करें यहाँ से वेन्यू की, तो रांगिरी दम्बुला का जो क्रिकेट ग्राउंड है इंटरनेशनल, जो कि यहाँ पे दाम्बुला में स्थित है, ठीक है। इस ग्राउंड में जो है मुकाबला खेला जाएगा। अगर यहाँ पे डेट और टाइमिंग की बात की जाए तो ये सुबह खेला जाएगा नौ पैंतालीस पे पच्चीस अक्टूबर को। तो रेडी रहना आप फाइनल अपडेट्स के लिए साढ़े नौ बजे, जिसका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे डाल दूंगा, तो जाओ और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना। अगर हम बात करें यहाँ से लाइव स्ट्रीमिंग की, तो श्रीलंका क्रिकेट यूट्यूब का जो चैनल है उस पर जो है इस मैच का लाइव स्ट्रीमिंग किया जाएगा। सो आगे देखिए, मैं आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स इस मैच के बारे में बताने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ से पिच रिपोर्ट के बारे में अगर बात करें तो ये बैलेंस पिच रहेगा, जिसमें बैटिंग एंड बॉलर्स दोनों को ही ज़्यादा सपोर्ट मिलने वाला है। अगर बात करें यहाँ पे वेन्यू के पाँच मैचेज की, तो एवरेज यहाँ पे निकाले तो 190 प्लस का एवरेज आता है। अगर श्रीलंका की टीम पहले बैटिंग करती है तो एवरेज जो है वो ईजिली यहाँ पे 200 प्लस आपको देखता हुआ नज़र आ जाएगा। अगर बात करें यहाँ से जो काफ़ी ज़्यादा इस सपोर्ट जो मिलता है यहाँ पे पेसर्स और स्पिनर को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। अब यहाँ पे इस पिच के ऊपर जो लास्ट के पांच हेड टू हेड मुकाबले खेले गए हैं तो श्रीलंका और यहाँ पे बांग्लादेश की टीम में, जिसमें श्रीलंका ने यहाँ पे दो मुकाबले वॉन किए हैं, बांग्लादेश ने तीन मुकाबले वॉन किए हैं।
अगर हम यहाँ हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें जो काफ़ी ज़्यादा पहले खेले गए थे, जिसमें 50 मैचेस का हेड टू हेड रिकॉर्ड्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो इन हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के अंदर जो यहाँ पे बांग्लादेश अंडर 19 की टीम है वो 26 मैचेस वोन कर चुकी है, ठीक है। यहाँ पे जो श्रीलंका की टीम है वो केवल इक्कीस ही मैच वोन कर पाई है। तो हेड टू हेड का रिकॉर्ड्स यहाँ पे बांग्लादेश का काफ़ी अच्छा है, लेकिन इस ओडीआई मुकाबले के अंदर जो है श्रीलंका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग टीम बन के रह गई है, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पे मैच होने वाला है। अब देखते हैं यहाँ पे टॉपिक्स किस तरफ से रहने वाला है। तो श्रीलंका की तरफ से मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे सोवेन डोनियल जो है, मैंने आपको हर मैच में इनको कैप्टन ट्राई करने के लिए कहा था। फर्स्ट मुकाबले में पिचासी का टारगेट किया था, लास्ट मुकाबले में भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे स्कोर करके आ रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पे मानुजा साहन की अगर हम बात करें तो ये भी श्रीलंका की तरफ से काफ़ी इंटरेस्टिंग प्लेयर रहेंगे और आपकी पिक की काफ़ी अच्छी रहेगी Dream11 Team की, तो इनको ज़रूर पिक कर लेना। फर्स्ट मुकाबले में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था और ये पांचवें मुकाबले में मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको करके दे सकते हैं। टार्विन मैथ्यूज जो आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे श्रीलंका की तरफ से, तो आपको इनको ज़रूर पिक कर लेना है। अगर बात करें यहाँ से बांग्लादेश की तरफ से तो आपको यहाँ पे आशिकुर रहमान को ज़रूर पिक करना है। लास्ट मुकाबले के अंदर मैंने आपको इनको वाइस कैप्टन सेलेक्ट किया था, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पॉइंट्स इन्होंने दिए थे, ठीक है। उसके बाद में आजोन लियोन की अगर बात करें तो ये भी बांग्लादेश की तरफ से खेलते हैं, तैंतीस रन टारगेट है, दो विकेट्स इनके नाम है, तो आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स, हम वीडियो को ज़्यादा लंबा करेंगे नहीं, हम Dream11 Team पे डिस्कस करते हैं। तो फाइनल अगर आप देखना चाहते हैं प्लेइंग इलेवन, ठीक है, तो जस्ट आपको वीडियो को पॉज कर लेना है। मैं यहाँ पे प्लेइंग इलेवन आपके लिए लेके आ गया हूँ, ठीक है। सो प्लेइंग इलेवन आप इजीली यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। सो हम डिस्कस करते हैं अपने Dream11 Team पर, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा समझ में आ जाएगा। सो उसको मैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक रिक्वेस्ट चाहूँगा कि प्लीज़ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सभी भाइयों से मेरा रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, जिससे आप अच्छा खासा विन कर सको, अपना लॉस कवर कर सको, डेली विनिंग अच्छा कर सको। तो एक बार जाना टेलीग्राम की विजिट जरूर कर लेना। तो देखिए यहाँ से हम विकेट कीपर से शुरू कर लेते हैं। तो श्रीलंका की तरफ से हम बात करें जयवर्धने की, जो कि शुरुआती मुकाबले खेले थे, लास्ट मुकाबले में ये डोंट लाइन अप रहे थे, ठीक है। तो इस मुकाबले में अगर खेलते हैं तो सौ परसेंट हमको पिक करना है, ठीक है। जो मोहम्मद सौ परसेंट खेलेंगे बांग्लादेश की तरफ से, यहाँ पे लास्ट मैच में हमें डिविटेज खेल के गए थे, ठीक है, श्रीलंका की तरफ से। तो इस मैच में अगर जयवर्धने खेलते हैं तो हम जरूर पिक करेंगे, ठीक है। सो फिलहाल के लिए मोहम्मद को हमने पिक कर लिया है। अगर बात करें यहाँ पे बैट्समैन से, तो यहाँ पे मोहला और पृथ्वीराजा जो है काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं दोनों ही टीमों की तरफ से, बांग्लादेश और श्रीलंका की तरफ से, तो जरूर जरूर पिक कर लेना, ठीक है। तारविन मैथ्यूज जो है वो लास्ट मुकाबले में डोंट लाइन अप थे, अगर ये प्लेइंग करते हैं तो श्रीलंका की तरफ से जरूर जरूर पिक कर लेना है। सो लास्ट मुकाबले में हमने अच्छा खासा विन किया था, इस मुकाबले में भी काफ़ी अच्छा हम विन करने वाले हैं। इस्लाम है, डैनियल है, आर डी सिल्वा है, जो कि बांग्लादेश की तरफ से खेलेंगे, श्रीलंका की तरफ से और श्रीलंका की तरफ से, तीनों के तीनों ऑलराउंडर काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं, जरूर जरूर पिक कर लेना। कैप्टन आपको एस डैनियल को जरूर जरूर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में हमने लास्ट मुकाबला जो हुआ था, ठीक है, जो चौथा ओडीआई मुकाबले में हमने कैप्टन दिया था, देख सकते हैं बीडी की तरफ से यहाँ पे डुनित बॉलर जो है एक पॉइंट दिला के गए थे हमको, ठीक है। कैप्टन थे हमारे, रिकॉर्ड मैंने टेलीग्राम पे डाल रखा है, ठीक है। तो अगर आप भी अच्छा खासा विन करना चाहते हैं तो ज्वाइन हो जाना उधर ही, ठीक है। ए जमान है, एन रहमान है बांग्लादेश की तरफ से, उसके बाद में यहाँ पे रामपो जो है वो श्रीलंका की तरफ से खेलने वाले हैं, ठीक है। पिक कर लेना है आपको। अब बात करते हैं यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टन की, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो एस डैनियल को आपको कैप्टन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। वाइस कैप्टन यहाँ पे आपके लिए रहेंगे ए इस्लाम, जो रेगुलर मैचेस के अंदर अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर लेना है और अपने कॉन्टेस्ट आपको अभी से ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। अगर आप विनिंग के लिए अच्छे कॉन्टेस्ट देखेंगे तो यहाँ पे आपको two member, three member, four member और ग्रैंड लीग आप खेलना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग भी आप इजीली खेल सकते हैं, ठीक है। फाइनल अपडेट्स के लिए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है एंड वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Love you.